पापा, पापा, अरे पापा आपसे बात कर रहा हूँ, पूरा दिन फोन यूज किया करो आप, रिटायर आप होई हो, आपको काम नहीं है, पर मुझे बहुत काम है, वो बड़ी साफ कराने को बोला था, कराई आपने, आप गाड़ी तो साफ करवा दिये, और बारा बजे अक आगया बेटा तू, क्या आगया पापा, इका टायम दबता है गेट खोले में आपको, एक तो खाली बैठे हैं, पर सक काम भी नहीं होता, रक्षक, यह तू कैसे बात कर रहा है पापाजी से, मैं सुभे से देख रहा हूँ, तू ऐसी पीएव कर रहा है, तो और कैसे बात क प्रशकी में कितना काम करना पड़ता है, अरे रक्षक, तू समझ, तू बेटा रहने दे, काम करना तो खाली इसे ही आता है न, यह तो यही चाहता है न, कि साथ साल की उमर में भी इसका बाप काम करें, और इसको अपनी सेलरी लाकर करके दे, मैं तो पूरी उमर यही सोचत यह बिता दी, ताकि तुम लोगों को अच्छी एडूकेशन मिल सके, तुम लोग अच्छी जॉब कर सको, और आज रिटायरमेंट के पैसों से, मैंने ये घर बनाया, एसी लगाया, तुम्हें गाड़ी लाकर के दी, ये दिन देखने के लिए, जा बेटा जा, जाकर एक ब अबने दोस्तों से पूछ, जो यहां पर किराय के मकान में रहते हैं, बस से आना जाना करते हैं, पूछ उनसे कि पूरे महीने में वो कितना पैसा बचा पाते हैं, आज तुम्हारे खर्चे क्या हैं, गाड़ी, विजली का बिल, और बाकी सारे खर्चे, राशन पानी, सब म मैं अपनी पैंशन से देता हूँ, और तो और तुम्हारी शादिया भी मेरे पैसे से हुई हैं, इतना कुछ करने के बाद दिन मैं तुमसे ये बाते सुनता रहूं, कि मैं कोई काम नहीं करता, और अगर ऐसी मुझे इस घर में रहना न, तो दे, दे मुझे इस घर का किराय दे बिजनी का बिल, दे मुझे गाड़ी की एमाई, देव सकेगा तू? सारी जिंदगी मैंने और तुमारी माने एक पल भी सकून का नहीं जिया, पता है क्यूं? ताकि हमारे बच्चे सकून से रह सकें, अच्छी तरह से जी सकें, चालिस साल की कमर तोड मेहनत के बाद, आ वो भी अपने पैसों से, वो भी तुम्हे रास नहीं आ रहा, तुम क्या चाते हो, ति मैं कोलू का बैल बना रहा हूँ? बेटा, तुझे आज ये बात समझनी आएगी, जब तु साथ साल का होगा न, और तेरा बेटा तुझे ये बात पूछेगा, तब तुझे ये बात स मुझे माफ करते हो बापा, उसे बहुत बड़ी गंती हो गई माबाप अपनी पूरी जिन्दगी बच्चों पे निचावर कर देते हैं क्या ये बच्चों की जिम्मेदारी नहीं बनती है, कि बुड़ापे में उनका सहरा बनी हुआ